साउथ के सूपर इश्टार यश्ट की अभी हाल में रिलीज में फिल्म के जी अफ्टू बॉक्स आफिस पर जंग कर रही है। इस फिल्म वन्वाइट के साथ साथ हिंदी बॉक्स आफिस पर भी तरबा उड़ा रखा है। इस फिल्म को रिलीज हुए अब 12 दिन हो गई है। इसे बीच फिल्म के कमाई के पॉज़ा अपने हमारे सामने आ गए है। फिल्म में 12 दिन एक नया रिकॉर्ड बनाया है जिसके बार पहा जा रहा है इस फिल्म जंग बॉक्स आफिस पर राम चगन की आरारार को पीछे छोड़ सकती है। 12 दिन पार हुआ 900 करूड का आकरा। यश और बॉलिवर स्टार्स अंजरदत की लीड रोल वाली KGF2 पहले ही दिन से बॉक्स आफिस पर जंग कर कमाई कर रही है। KGF2 ने खाली हिंदी बॉक्स आफिस पर 300 करूड का आकरा पार कर दिया है। तो वही अगर हम वाल्ड वायर स्टर KGF2 की कमाई की बात करें तो ये मूवी 900 करूड का आकरा पार कर चुकी है। इस फिल्म में 12 दिन 23.44 करूड हुपए कमाई है। इसके साथ फिल्म के कुल कमाई 9.7.30 करूड हुपए हो गई है। ऐसा माना जा रहा है कि फिल्म इसी हफ़ते कई बरी रिकॉर्ड तोड सकती है। इस हफ़ते पार हो सकता है 1000 करूड का आकरा। कंडर सुपरस्टार यश के फिल्म केजी अफूर्ड इस हसाथ से बाक्स आफिस पर कमाई कर रही है। माना जा रहा है कि फिल्म इसी हफ़ते बाक्स आफिस पर 1000 करूड का आकरा पार कर लेगी। इस फिल्म में यश के साथ साथ बॉलिवर्ड स्टार सिंजर्दत और रवीना टंजन भी एहम होने कामे है। एजिया फूर्ड की कमाई को लेकर आपकी क्या राए है कि आपको लगता है कि फिल्म नाप चरन की आरारार और आमिर खान की दंगल को पीछे शोर पाएगी। तब नच करके अपने राए हमें जरूर बताएं।